Hello my beautiful souls, welcome to my YouTube channel Tarot with Shivi 888। Dear, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे से अपने इनर वर्क कर रहे हैं। चैनल पर आए तो रिक्वेस्ट करूंगी सब्सक्राइब करें इस चैनल को। वीडियो पसंद आता है तो लाइक दिस वीडियो। गाइज, एक जनरल कलेक्टिव और टाइमलेस रीडिंग है, आपसे जितना रेजोनेट करे उतना रखिए। एंड ये reading married, unmarried, male, female सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए भी है। ओके, स्टार्ट करते हैं हम आपकी रीडिंग को, देखते हैं आपके पार्टनर क्या सोच रहे हैं, क्या उनकी करंट एनर्जीज हैं। Let's see. Please guide कीजिए हरिहर में जो भी व्यूअर्स उनके पार्टनर्स की करंट एनर्जीज क्या हैं, क्या सोच रहे हैं वो अपने आ, मेरे व्यूअर्स के बारे में। यहाँ पर ऐसा है, आप में से काफ़ी सारे लोगों के लिए एनर्जी निकल कर आई है। अम, आप लोगों को उनकी फैमिली और वो, ठीक है, जो लोग भी हैं सब मिलके, लाइक फैमिली और आपका पार्टनर, सभी लोग, you know, एक तरीके से यहाँ पर एनर्जी है आपके, आ, आपकी ग्रोथ की एनर्जी यहाँ पर निकल के आ रही है। तो आपकी फैमिली जो भी है और मतलब आपकी जो ग्रोथ है उसको बहुत डीपली ऑब्जर्व किया जा रहा है आपके पार्टनर उनकी फैमिली के द्वारा। पहला मैसेज है ये। यहाँ पर एक बगावती वर्ड चैनल हुआ है। आप में से कुछ लोग ऐसे होते हैं हो सकते हैं जिन्होंने अपने पार्टनर के अगेंस्ट बगावत की है, या फिर ऐसा भी हो सकता है, इसको दूसरे तरीके से बोलें तो ऐसा कि आपके पार्टनर ने आपको कभी कोई चैलेंज दिया था, या आपके ब्रेकअप के टाइम आपको चैलेंज मिला था, आपके हस्बैंड या आपके वाइफ ने आपको चैलेंज किया था। उस चीज़ का जो रिजल्ट है, लाइक उस चीज़ को जो हम कहते हैं ना कि एक तरीके से आपने उस चीज़ का मुंह तोड़ जवाब देना, वो एनर्जी यहाँ पर है। फॉर एग्जाम्पल, किसी ने बोला था कि आप आपकी बस की नहीं है, आप कुछ कर नहीं सकते, तो आपने यहाँ पर कुछ करके दिखा दिया, वैसी यहाँ पर एनर्जी है।
जनरली जो लोग सीधे होते हैं ना, उनके लिए अक्सर करके फैमिली में या लोगों के सामने ये बोला जाता है कि अरे वो कुछ नहीं कर पाएगा, वो सीधा इंसान है, उसके बस की नहीं है। इस तरीके की अगर चीज़ें आपके लिए बोली गई हैं, आपके लिए इस तरीके के वर्ड्स इस्तेमाल हुए हैं, तो आपने इस पर्सन को मुंह तोड़ के जवाब दिया है। मुंह तोड़ के जवाब देना मतलब जो जहाँ पर लोग आपको सोचें कि ये नहीं कर पाएगा, वहाँ करके दिखाना। ओके, यस, यहाँ पर फिर से मुझे आधे आधे चांद नजर आ रहे हैं। यहाँ पर वो एक सॉन्ग चैनल हो रहा है, मैं वो चांद जिसका तेरे बिन ना कोई आसमान, ठीक है। यहाँ पर वो एनर्जी निकल कर आ रही है। आपके पर्सन मून से काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट होते हैं। आप भी फुल मून या न्यू मून के आसपास इस पर्सन की एनर्जी का, इस पर्सन की एनर्जी पे बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। अच्छा, एक बहुत अच्छी चीज़ comment section में बताइएगा मुझे, कितने लोग हैं जिनका न्यू मून और फुल मून अब मतलब उतना ज़्यादा उन्हें टॉर्चर नहीं करता है। प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा, क्योंकि जिनका फुल मून न्यू मून उन्हें बहुत ज़्यादा टॉर्चर नहीं करता है अब, या फिर बहुत सारे ट्रिगर्स लेके नहीं आता है, या बहुत सारी पर्जिंग नहीं होती है दो दिन पहले दो दिन बाद तक, ठीक है, या ट्रिगर्स नहीं आते हैं, वो सारे लोग काफ़ी अच्छी एनर्जी में आ गए होंगे। फोर डी उनका काफ़ी अच्छे से निकला है। और जो अभी भी फुल मून न्यू मून के आसपास बहुत रोते हैं, या कोई ना कोई चीज़ सरफेस आती है, बहुत ज़्यादा ट्रिगर कर जाती है, कुछ ना कुछ ऐसा होता है, तो वो भी आप comment section में लिखिएगा। अभी भी आपका टाइम पीरियड वैसा ही चल रहा है, मतलब आप अब इस प्रोसेस में हैं। मेरा Second Channel भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, उस पर मैं आपको वो एनर्जी एक्सचेंज और एनर्जी ट्रांसफ़र के टाइम आप पर उनका क्या प्रभाव पड़ता है, क्यों दूसरों की एनर्जी से आप अफेक्ट होते हैं, आपका, आपके मूड स्विंग्स होते हैं, आपको चिड़चिड़ापन फील होता है, आपके अंदर गुस्सा आ जाता है, या फिर आपको अजीब थॉट्स आपके दिमाग में चलने लगते हैं, अग्रेसिव थॉट्स, ठीक है, और आपकी हेल्थ पर असर आता है। ये सारी चीज़ें मैं आपको एक्सप्लेन करूँगी। ओके, तब तक हम रीडिंग पे आ जाते हैं। आपके पर्सन पहले चेहरे पे बहुत ज़्यादा बियर्ड रखते थे, ठीक है, अगर ये मेल हैं तो, लेकिन अभी आपके पार्टनर को ना मतलब कोई इंटरेस्ट नहीं है चेहरा वहरा सजाने में, ऐसा मैसेज निकल के आता है। ऐसे मान लीजिए कोई लड़की थी, बड़ा टिप टॉप में रहना, हमेशा बहुत तैयार वैयार होकर रहना, या कोई लड़का था बड़ा स्मार्ट तरीके से रहना, अच्छे अच्छे कपड़े पहनना, हमेशा अपनी केयर पर, मतलब हमेशा अपनी केयर करना, अपने ऊपर बहुत ध्यान देना, बहुत ज़्यादा सेल्फ लव करना, हमेशा सजे धजे घूमना। ऐसा हो गया है इस पर्सन को कि ना फेस देखना है अब, ना चेहरा देख, देखना है आईने के अंदर, ठीक है, मतलब बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं लेते हैं पर्सन। जैसे मेरे व्यूअर्स हैं, ये सेल्फ लव नहीं करते थे, इनका सेल्फ लव बढ़ गया होगा। आपके पार्टनर सेल्फ लव ज़्यादा करते थे, इनका सेल्फ लव घट गया है। यहाँ पर एक दिल दिखाई दे रहा है मुझे, यहाँ पे एक सॉन्ग और चैनल हो रहा है, सीने में दिल, दिल में धड़कन, धड़कन में क्या है तेरी प्यास है, हर प्यास में है, हर प्यास में दर्द है सनम, ये दर्द तेरा एहसास है। यही कारण है कि पर्सन आईना नहीं देखते ज़्यादा, मतलब ज़्यादा आप इस, इस पर्सन को अभी देखेंगे ना कभी, आपको खुद ही समझ में आ जाएगा। आप कभी इस पर्सन से मिलेंगे या इन्हें देखेंगे तो आप इन्हें नोटिस करेंगे कि ये कुछ भी पहने होंगे, ठीक है। मतलब एक होता है ना कि आप अच्छे से ड्रेसेस पहनते हो और अच्छे से टिप टॉप होके रहते हो, आप इस पर्सन में नोटिस करेंगे कि बहुत ज़्यादा आपको वैसे दिखाई नहीं देंगे, कुछ भी पहने होंगे, बहुत ज़्यादा उन चीज़ों पर ध्यान ना देना। ऑल्सो फेस पर भी बहुत ज़्यादा ग्लो नहीं, बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं, बहुत मतलब आप नोटिस कर लेंगे तो कहीं आप खुद ये चीज़ नोटिस कर लेंगे कि पहले ये पर्सन कितना वैसे रहते थे और अब ये कैसे रहने लगे हैं। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। अभी एक दिन और ये मैसेज निकल के आया था, किसी का पार्टनर है जो मतलब जिसको ग-, गम है बहुत ज़्यादा। कई बार हम क्या करते हैं ना, अपनी बेवकूफ़ी में हम सामने वाले को जज करते हैं, इसलिए मैं हमेशा जजमेंट देने के लिए मना करती हूँ। हम क्या कर लेते हैं कि सामने वाले को जज कर लेते हैं अपनी बुद्धि के अनुसार, हमें लगता है कि ऐसा ही इंसान है ये, ठीक है। और प्रकृति ये चीज़ बहुत अच्छे से देख रही होती है, तो फिर वो क्या करती है कि आपको उस चीज़ का एहसास कराती है कि आप गलत हो या सामने वाला गलत है, ठीक है। तो यहाँ पर वो एनर्जी मेरे को नज़र आ रही है, जैसे आपको चैलेंज किया गया था, आपको कहीं ना कहीं टारगेट कर दिया था इनकी फैमिली ने, या इनकी फैमिली ने आपके खिलाफ कुछ चीज़ें बोली तो आपके पार्टनर को लगा हाँ बिल्कुल आप ऐसे ही इंसान हैं, ठीक है, और आपने सारी चीज़ों को गलत साबित कर दिया। ऑब्वियस सी बात है, जो मैं हमेशा बोलती हूँ कि आप किसी इंसान की बुद्धि से जज हो ही नहीं सकते। आपके कर्म आपकी, आपका भाग्य बनाते हैं। अगर कोई इंसान आपको कह रहा है कि तुम तो पागल हो, ज़रूरी नहीं है कि आप पागल हो, ठीक है, उसकी, उसके कह देने से आप नहीं हो जाओगे। आपके कर्म बताएंगे कि आप वास्तव में हो या नहीं। तो वो एनर्जी यहाँ पर निकल कर आती है, जैसे आ, आपके पार्टनर ने आपको गलत समझा है, बहुत सारे लोगों के पार्टनर ने गलत समझा है, बहुत स्ट्रॉन्ग मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट की गई है किसी, किसी, किसी ना किसी थर्ड पार्टी के थ्रू आप लोगों के कनेक्शंस में। इस पर्सन ने एक टाइम पर ऐसा फील किया है आपके साथ रहकर, ये पता नहीं किसके साथ रेजोनेट करेगा, मुझे comment section में बताइएगा, कि आप रई का पहाड़ बना देते हो, मतलब छोटी सी बात को आप बहुत लंबा खींच देते हो, उस पर इशू क्रिएट कर देते हो। ऐसा ये पर्सन आपके बारे में सोचा करते थे पास्ट में, ठीक है। और यही कारण है कि कहीं ना कहीं इनको भी अपनी फैमिली की बातें सुननी पड़ी, या फिर उनको ऐसा लगा कि हाँ कुछ चीज़ें उन्होंने आपके अंदर नोटिस की हैं। देखो, आप जब किसी से प्यार करते हो तो आप हंड्रेड परसेंट फुल ढंग का पैकेज लेके नहीं आ रहे हो, ये आपको हमेशा अपने दिमाग में डाल के रखनी चाहिए, क्योंकि आप भी हंड्रेड परसेंट फुल अच्छे पैकेज नहीं हो, ठीक है। जैसे हम कहें कि आपके अंदर सोलह कलाएँ, 36 गुण, वो सब कुछ आपके भीतर भी नहीं है। आपके अंदर भी कुछ ना कुछ कमियां 100% होती हैं। किसी के अंदर कुछ कमी होती है, किसी के अंदर कुछ कमी होती है। जब आप किसी से प्यार करते हो तो उसके अंदर भी सारी अच्छी चीज़ें हों ऐसा ज़रूरी नहीं है, कुछ कमियां उसके अंदर भी होती है। तो आपको दोनों को एक्सेप्ट करना होता है। फिर आप अच्छाई को एक्सेप्ट कर लेते हो, बस बुराई को आप जज करते हो, ठीक है। बुरी चीज़ों को आपको लगता है कि ये क्यों है इसके अंदर, उनको आप जजमेंट्स देते हो। तो यहाँ पर वो एनर्जी निकल के आ रही है, जैसे आपके पार्टनर ने इस चीज़ को लेकर आपको जज किया। मान लीजिए आपके अंदर बहुत सारी अच्छाई थी, आप केयर करने वाले इंसान थे, लविंग इंसान थे, प्यार बहुत करते थे, लॉयल थे, हर चीज़ थी, लेकिन आपके अंदर एक चीज़ ये गलत हो सकती है कि आपको कोई चीज़ बुरी लग जाती है या फिर आपको आप रई का पहाड़ बनाते हो, इस तरीके की एनर्जी आई, लाइक है ना, एक पहाड़ जैसी एनर्जी फील हो रही है, जैसे पर्सन को लगता था, तो इस चीज़ पर इन्होंने जज कर लिया। अब इस चीज़ में भी इस पर्सन को चाहिए था कि एक अच्छा और परफेक्ट पार्टनर इस पर्सन की लाइफ में रहे। तो देखो ऐसा परफेक्ट तो पूरी दुनिया में कोई नहीं बना है, क्योंकि आप भी इतने परफेक्ट नहीं हैं। अगर इतना परफेक्ट इंसान आपको मिल भी जाए तो फिर उसके साथ आपको लगेगा कि क्या ही इंसान है, दिन भर हर चीज़ में परफेक्शन, हर चीज़ में ये, हर चीज़ में वो, तो उसके साथ भी आपका जीना मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। तो कमियां सबके भीतर होती है, आपको एक्सेप्ट करना होता है। तो वो एनर्जी मेरे को यहाँ पर इस पर्सन की रीडिंग में दिखाई दे रही है कि इनको ऐसा लगता है कि आ, ये चीज़ गलत थी। दूसरा आ, मतलब जैसे आपकी फैमिली जब आपको ये गाइड कर दे कि आप तो किसी के भी हो जाओ, किसी के साथ भी रह लो, किसी के भी बन जाओगे, आप तो रहने लगो तो सब हो जाता है। लेकिन लोग लॉजिकली आपको समझाने की कोशिश करते हैं, आपके पार्टनर को भी ये चीज़ समझाने की कोशिश की, लेकिन आपके पर्सन इस चीज़ से भी डिनाई कर रहे हैं कि ये भी नहीं होता, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप रहने लग जाएं, आपके लिए सब कुछ बहुत आसान हो जाए, आपके लिए सब कुछ बहुत अच्छा हो जाए। क्या होता है ना, जब आप किसी एक अच्छे इंसान को डील कर चुके होते हो या फिर आपके पास कोई लॉयल इंसान रह चुका होता है, तो वो आपके लिए एक बहुत बड़ा लेवल सेट कर देता है। तो आप हमेशा ही उसको मैच करता हुआ इंसान चाहते हो या फिर उसी के लेवल को मैच करना चाहते हो, ठीक है। आप चाहते दूसरा इंसान हो लेकिन उसके लेवल का, ऐसा पॉसिबल ही नहीं हो पाता है आपको दूसरा उसके लेवल का मिल जाए। अगर आप चीटर हो तो कभी पॉसिबल नहीं होता है ये। तो ये एनर्जी मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है। एक चीज़ ये पर्सन बोल रहा है कि आज के बाद कभी किसी की सुनकर तो डिसीजन नहीं ले, लेना है ज़िंदगी के अंदर, ठीक है। <laughs> ये बहुत बड़ा अच्छा और क्या बोलते हैं उसको, बहुत बड़ी अच्छी लाइन है ये, समझदारी वाली लाइन है कि कभी भी किसी की सुनकर डिसीजन मत लो। जो मैं हमेशा आपको गाइड करती हूँ कि आप किसी भी जर्नी का पार्ट हो, हमेशा करिए वही जो आपके अंतर मन से आता है। जब तक आपके अंतर मन से नहीं आ रहा है, आपकी इनर वॉइस नहीं कह रही है कि ये काम करना चाहिए, तब तक आप रुके रहो, तब तक आप अपना पूरा टाइम लो। जब आपको क्लैरिटी मिल जाए तब ही स्टेप आगे लो। ये नहीं कि आपको बस बताया कि ऐसे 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 होता है, ऐसे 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 करना होता है, और आप अंदर देख रहे हो इनर रियलिटी में अभी वो चीज़ एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हो, फिर भी आपने कर डाली, तो वहाँ पर क्या होगा ना, आप कंफ्यूज हो जाएंगे और आपकी जो पावर्स हैं वो दूसरे के हाथ में चली जाएंगी। इसी वजह से करिए वही काम जो आपके अंदर से आता है। तो ये चीज़ भी आपके पार्टनर को ऐसा लगता है क्योंकि कहीं ना कहीं इनर वॉइस, आपके इंट्यूशंस आपको गाइड करते हैं कि जो आप कर रहे हो ना वो कहीं से कहीं तक सही नहीं है, गलत है। लेकिन आप फिर भी लोग कह रहे हैं, पेरेंट्स कह रहे हैं, फैमिली कह रहे हैं, वो मेरा अच्छा ही चाहते हैं, वो मेरा भला ही चाहते हैं, वो तो मेरे लिए सब कुछ अच्छा ही करेंगे। देखिए फैमिली, फ्रेंड्स, आपके पार्टनर या कुछ कोई भी हो, किसी ने भी ना भविष्य नहीं देखा है, अंतर्यामी कोई नहीं है। लेकिन हाँ, आपके इंट्यूशंस अंतर्यामी ज़रूर होते हैं। आपके इंट्यूशंस बहुत दूर की बात आपको बता देते हैं, अगर आप उसे ध्यान से सुनें तो आपको बता देंगे कि भविष्य में क्या होगा। इसीलिए किसी की सुनो नहीं सुनो वो एक डिफरेंट केस है, पर अपने इंट्यूशंस, अपने अंतरात्मा, अपनी इनर वॉइस की ज़रूर सुनो। और ये प्रैक्टिस से आता है। डेली वन आवर मेडिटेशन करना स्टार्ट करिए, शुरुआत में कम कम, फिर थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा। आप देखेंगे आपके इंट्यूशन बहुत स्ट्रांग हो गया, आपको किसी के पास भागने की ज़रूरत नहीं पड़ती है पूछने के लिए कि मुझे क्या करना चाहिए। ओके, इस चीज़ पर ज़रूर आप ध्यान रखें, क्योंकि आपके पार्टनर गलती करके सीखते हैं, लेकिन ज़िंदगी इतनी बड़ी नहीं है कि आप पहले गलती करो फिर सीखो, ऐसे तो बहुत समय बर्बाद हो जाएगा। कई बार आपको दूसरों की गलतियों से भी सीखना होता है, यानी कि जब हम रीडिंग करते हैं ना, तो जो गलतियाँ आपके पार्टनर ने की हैं, आपको हमेशा ये देखना होता है कि वो सारी गलतियाँ आपसे ना हो कभी। ओके, ये यहाँ पर मैसेज आ रहा है आपके पर्सन के लिए। चलिए देखते हैं आपके लिए कार्ड्स, कार्ड्स क्या कहते हैं।
ओके, यहाँ पर और एनर्जी क्या आ रही है, यहाँ पर एनर्जी आ रही है eight of swords and three of wands की। आपके पर्सन ना इंतज़ार कर रहे हैं, इंतज़ार कर रहे हैं कि कब मैं इस मुसीबत से या कब मैं इस सिचुएशन से बाहर निकलूँगा। जैसे लोग इंतज़ार करते हैं ना कि मैं यहाँ फंस गया हूँ, फंस गई हूँ, मैं इस रिश्ते में फंस गया हूँ या मैं इस प्रॉब्लम में फंस गया हूँ, कब वो दिन आएगा जब मैं यहाँ से बाहर निकलूँगा। एनर्जी स्टक हो जाती है। यहाँ पर एट ऑफ शॉर्ट्स की एनर्जी में आपको एक चीज़ नज़र आ रही होगी कि वो तलवारों के बीच में खड़ा हुआ ज़रूर है, उसके आँखों पर पट्टी लगी हुई है, लेकिन वो कहीं से ना मतलब बाउंड्री नहीं है चारों तरफ से, उसने अपने आप को स्टक मान रखा है, इसीलिए वो स्टक खड़ा हुआ है, ठीक है। बाउंड्री के अंदर किसी ने बंद नहीं किया हुआ, उसने पट्टी लगाई हुई है, हाथ पर बांध रखे हैं और उसने सोचा है कि मुझे तो ऐसे ही जीना है। ये एनर्जी भी आपकी खुद की क्रिएट की हुई होती है जब आप ये एक्सेप्ट कर लेते हो कि मुझे ऐसे ही जीना है, ठीक है। यानी कि आप, आपको ऐसा लगता है कि आपको यहाँ से कोई और निकालेगा, आप खुद भी यहाँ से निकल सकते हो। अगर आप किसी सोच में स्टक हो, कोई चीज़ आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर रही है, तो आपको अपनी इंट्यूशंस को सुनना चाहिए उस जगह पर कि मैं क्या करूँ, क्या मुझे स्टेप लेना। अगर इंट्यूशन कोई भी आंसर ना करे, पॉजिटिव भी ना करे या कुछ भी ना आपको बताए, तो आपका आंसर ये होता है कि कुछ समय थोड़ा वेट करो, थोड़ा और रुक जाओ, उसके बाद से स्टेप लेना। लेकिन अगर इंट्यूशन कुछ आंसर कर रहा है और बता रहा है कि तुम्हें एक्शन लेना चाहिए यहाँ पे, तो फिर वहाँ पर रुको मत, वहाँ पर एक्शन ज़रूर लो, ठीक है। कोशिश करो, मन को बनाओ अपने, क्योंकि आपके पार्टनर की एनर्जी है, ये इंतज़ार कर रहे हैं कि कोई आए इनको यहाँ से निकाले। यहाँ पर एक लाइन चैनल हो रही है कि ईश्वर भी उसी की मदद करता है जो अपनी मदद करने की दम रखता है। अगर आप अपनी मदद भी नहीं करना चाहते और आप हताश हो गए हैं, मन के हारे हार है, मन के जीते जीत, अगर आपका मन ही हार गया है और आपको लगता है कुछ हो नहीं सकता है, तो फिर आपको कोई नहीं जिता सकता है, ठीक है ना। आपको हमेशा ये पॉजिटिव सोचना होता है कि आप निकल जाओगे। चैलेंजेस और दुख हमेशा उन्हीं की लाइफ में आते हैं ना जिन्हें यूनिवर्स को लगता है कि यार शेर बंदा है, शेर बच्चा है मेरा, अगर मैंने दे भी दी ना इसको चैलेंजेस तो निकल जाएगा ये बहुत आसानी से, ठीक है। वो विश्वास करके देते हैं, ठीक है। और परीक्षा उन्हीं की ली जाती है जिनको परीक्षा देने आती हो, ओके। वो एनर्जी मेरे को यहाँ पर दिखाई दे रही है इस पर्सन की। बहुत डरे हुए हैं। किस चीज़ का डर है? अपनी चीज़ों को खो जाने का डर। जैसे आपके अंदर डर था एक टाइम पर कि पार्टनर मेरा खो ना जाए, किसी और का ना हो जाए, कितना खो गया और कहाँ चला गया, ठीक है। ये सिर्फ और सिर्फ मन के भ्रम होते हैं, फालतू के डर होते हैं। कोई किसी को खोता नहीं है कभी। और अगर, अगर कुछ चीज़ डेस्टिनी में होना लिखा है, कोई चीज़ डेस्टाइंड है, कुछ लिखा ही है, विधि का विधान है, तो फिर धरती पर परमात्मा के अलावा उस चीज़ को कोई परिवर्तित नहीं कर सकता। तो हमारे भय का कोई कारण ही नहीं होना चाहिए।
मतलब डर का कोई कारण होता ही नहीं है। अगर कोई चीज़ होना लिखी है तो फिर वो विधना है, विधि है, तो फिर हम उसे रोक भी नहीं सकते, ठीक है। उसे अगर कोई रोक सकता है तो वो स्वयं ईश्वर है, ठीक है। तो हम सिर्फ प्रार्थना कर सकते हैं और डरने का कोई मतलब है ही नहीं। तो यहाँ पर आपके पार्टनर लेकिन अभी भी डरते हैं कि कुछ खो ना जाए। ये क्या है, सब अटैचमेंट्स हैं, ये सारी तो अटैचमेंट्स हैं, कहीं ये खो ना जाए, कहीं इसके, कहीं ये ना हो जाए, कहीं वो ना हो जाए। दुनिया भर की चीज़ों से लोग डरते रहते हैं, आ, मेरे साथ ये ना हो, मेरे साथ वो ना हो, मेरी फैमिली में ये ना हो जाए, कोई मेरे बारे में ये ना जान ले, मेरी रिस्पेक्ट कम ना हो जाए, मेरी जॉब में कोई दिक्कत ना आ जाए, दुनिया भर की चीज़ें, ठीक है ना। सो जहाँ पर आप कर्म कर सकते हो वहाँ पर तो ओके है, आप कर-, कर्म करिए, लेकिन जहाँ पर आपके करने ना करने से कुछ अंतर ही नहीं पड़ने वाला है वहाँ पर आप सरेंडर करिए, क्योंकि वो चीज़ फिर यूनिवर्स के हाथ में है। अगर होना लिखी है तो हो जाएगी, और अगर कोई बचा सकता है तो परमात्मा ही बचा सकता है, ठीक है ना। तो वहाँ पर भी आपके पार्टनर की एनर्जी बहुत ज़्यादा वो रहती है। ऑल्सो यहाँ पर सन और किंग ऑफ पेंटिकल से यूनिवर्स इस पर्सन से कहते हैं तुम्हें तो बहुत रिच बनना था, तुम्हें तो बहुत हेल्दी वेल्दी बनना था, तुम्हें तो बहुत, अम, मतलब एक तरीके से अबंडेंस क्रिएट करनी थी, तो अब आराम से तुम्हारे पास पूरा मौका है, एकदम तुम फ्री हो, बन करो, क-, के, उस पे करियर पे काम करो, बहुत अबंडेंस क्रिएट करो, पैसा कमाओ। लेकिन आपके पार्टनर के मन में अभी भी कन्फ्यूजन है, ठीक है, अभी भी कन्फ्यूजन है। कन्फ्यूजन क्यों है कि अभी भी बाकी सारी चीज़ों को भी जैसे आपके पार्टनर कंट्रोल कर लेना चाहते हैं। अच्छा एक बात बताइए, दुख का सबसे बड़ा कारण ये नहीं है कि आप सबको कंट्रोल करना चाहते हो, जबकि आपको पता है कि आपके कंट्रोल में कुछ भी नहीं है। आपके हाथ में सिर्फ आपकी खुद की लाइफ है, उसके अलावा किसी और की लाइफ को आप कंट्रोल नहीं कर सकते। उसकी लाइफ, आ, दूसरे की लाइफ दूसरे के कर्म और उसके भाग्य से ही चलेगी, आपके कर्मों से नहीं चलने वाली है। तो आपके पार्टनर को फुल ऑन यूनिवर्स कहता है कि तुम्हें तो राजा बनना था, तुम्हें तो बहुत पैसा कमाना था, तुम्हें तो ये करना था, वो करना, अब करो ना, अब तुम्हारे पास टाइम ही टाइम है, दुनिया भर का टाइम है, ठीक है। एक इंसान था जिसका तुमने बहुत सर खाया, तो वो तो जा चुका है तुम्हारी ज़िंदगी से, अब तुम्हारे पास पूरा खुला मौका है, अपनी लाइफ में करियर पे फोकस करो, एंजॉय करो, अपनी लाइफ में अच्छा पैसा कमाओ। लेकिन वैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में ही रीडिंग में बताया था कि आपके पार्टनर को तो अब आईना भी देखने का मन नहीं हो रहा है, ठीक है ना। तो वो चीज़ को आपको बैलेंस करना होता है। कोई कहे कि मुझे इस चीज़ की ज़रूरत नहीं है, ये झूठ है, आपको हर चीज़ की ज़रूरत है। आप कहो मुझे कोई लव कनेक्शन की ज़रूरत नहीं है, झूठ है, ये सिर्फ आप ऊपर से बोल रहे हो, आपको ज़रूरत है, आप चाहते हो। कोई कहे कि नहीं मैं तो, मुझे तो, मैं तो ऐसे भी जी लूँगा, मुझे पैसे वैसे की कोई ज़रूरत नहीं है, झूठ है। हाँ, जिन्होंने बिल्कुल इन चीज़ों को त्याग दिया हो या जिन्होंने बिल्कुल ये सोच लिया हो कि ये सब मेरे किसी काम के नहीं, जिनका लक्ष्य ही दूसरा हो, उनकी बात मैं नहीं कर रही हूँ, ठीक है। जो हमारे यहाँ के संत वगैरह होते हैं उनकी बात मैं बिल्कुल नहीं कर रही हूँ। लेकिन जो मटेरियलिस्टिक लोग होते हैं वो सिर्फ ऐसा बोलते हैं कि नहीं उन्हें कोई ज़रूरत नहीं, पर ऐसा सच नहीं होता है कि उन्हें ज़रूरत नहीं है, ज़रूरत सबको होती है। वो बात अलग है मिला है कि नहीं, ठीक है ना। यहाँ पर द सन की एनर्जी है, सन की एनर्जी दिखाने की कोशिश करिए कि आपके पर्सन को एक्शन में लाने की कोशिश की जा रही है, आपको पो-, आपके पार्टनर को पॉजिटिव रखने की कोशिश की जा रही है। अगेन अगर ये पर्सन पूरा मन से हार गए तो फिर इनकी भी ज़िंदगी वैसी ही हो जाएगी कि इनको कुछ प्राप्त नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पर करियर में आगे बढ़ाने का यूनिवर्स आपके पार्टनर को पूरा ट्राई कर रहे हैं, क्योंकि आपके पार्टनर का you know ये ख्वाब रहा है हमेशा से कि बहुत मनी उनके पास हो, बहुत ज़्यादा सक्सेस उनके पास हो, बहुत रिच आपके पार्टनर बने। और कुछ लोगों के पार्टनर ऑलरेडी हो भी सकते हैं, ठीक है, ऑलरेडी वो रिच हो भी सकते हैं, अच्छे खासे फैमिली से हो सकते हैं, बहुत पैसा वैसा सब कुछ उनके पास ऑलरेडी हो सकता है, पर जो चीज़ अभी मिसिंग है वो है दिल का सुकून, दिमाग का सुकून, ठीक है, ये बात यहाँ पर दिखाई देती है। ओके, हम्म, एंजल आंसर लेते हैं, क्या निकल के आता है। Get more information, success, unlikely, abundance. वही जो मैं आपको बोल रही थी ना कि आपके और आपके पार्टनर को दोनों को ही जैसे यूनिवर्स फोर्स कर रहा है या फिर उन पुश कर रहा है कि अबंडेंस की तरफ ध्यान दो, ठीक है, अबंडेंस की तरफ ध्यान दो, सक्सेस की तरफ ध्यान दो। आप दोनों शायद बहुत करियर ओरिएंटेड इंसान हो और परमात्मा शायद दोनों को ये गाइड कर रहा है कि आप टाइम है कि अपने भैया अबंडेंस वगैरह पे काम करो, अपनी सक्सेस पे काम करो, अपने पीस पे काम करो और इन्फॉर्मेशन निकालो, जो पीस नहीं दे रहा उसे लेट गो करो अपनी लाइफ के अंदर। ओके, और जो चीज़ें अभी प्राप्त नहीं हो सकती उनके लिए परफेक्ट टाइमिंग का वेट करो, जो चीज़ मिल रही है उस पर काम करो। यानी यूनिवर्स आपके सामने जो अपॉर्चुनिटी डाल रहा है उस पर काम करो, उस पर अपना हंड्रेड परसेंट दो, और जो चीज़ अभी आपको प्राप्त नहीं हो रही है या आपको नहीं मिल रही है उसको परफेक्ट टाइमिंग के लिए छोड़ दो। ये सेम मैसेज आपके लिए भी और आपके पार्टनर के लिए भी है। ओके, वीडियो पसंद आए तो like this video, subscribe my channel. Thank you guys.